हेलो दोस्तों, नमस्कार। Drishti Teaching Exams में मैं मनीष आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं मध्य प्रदेश में Assistant Professor Exam के सिलेबस को। तो हम लोग Assistant Professor Exam को सिलेबस को बहुत ही व्यवस्थित ढंग से समझेंगे कि आखिर इस एग्जाम का पाठ्यक्रम क्या है और उस पाठ्यक्रम के माध्यम से हम अपनी कक्षाओं को आगे संचालित करेंगे। तो आइए जुड़ते हैं आज के इस क्लास के साथ। तो इस पे हम लोग डिटेल डिस्कशन रखेंगे, डिटेल डिस्कशन इस पे स्टार्ट करेंगे, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं यूनिट नंबर 1 या इकाई 1। यूनिट नंबर 1, ठीक, इसमें समाजशास्त्र की अवधारणाओं को हम लोग देखेंगे। जो समाजशास्त्र की बेसिकली बेसिक अवधारणा या मूलभूत अवधारणा जिसे कहा जाता है, उसके साथ ये संबद्ध होता है। इसमें सबसे पहले समाजशास्त्र की प्रकृति, नेचर ऑफ Sociology या समाजशास्त्र की प्रकृति के बारे में बात की गई है, जिसमें हम लोग समझेंगे कि समाजशास्त्र की डेफिनेशन क्या है, परिभाषा क्या है, उसका समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य। जब मैं यहाँ पर बात कह रहा हूं कि उसका समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य क्या है, तो मैं इसे थोड़ा सा और खोल के आपको बताना चाहूँ। जब हम बात करते हैं समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य की, तो उसमें बहुत सारे समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य या सोशियोलॉजिकल डायमेंशंस, तो इसमें कई सारे एंगल देखने को मिलते हैं कि आखिर समाजशास्त्र में हम कितने परिप्रेक्ष्यों को पढ़ते हैं। तो उसमें हम लोग शॉर्ट में समझते हैं। इसमें हम समझते हैं प्रकार्यवादी परिप्रेक्ष्य, इसमें हम समझते हैं मार्क्सवादी परिप्रेक्ष्य, इसमें हम अंतःक्रियावादी परिप्रेक्ष्य और सभ्यतावादी परिप्रेक्ष्य के अलावा एक दलितवादी परिप्रेक्ष्य भी समझेंगे। क्योंकि जो सारे ये बेसिकली सोल ऑफ Sociology है, यानी कि समाजशास्त्र में किसी भी घटना को देखने का एक अलग नजरिया होता है, अलग अलग दृष्टिकोण से उसको देखा जाता है, वही सारी चीजें इसमें हम समझेंगे।
ठीक है, तो ये परिप्रेक्ष्य हम यहाँ समझेंगे कि परिप्रेक्ष्य का मतलब होता है एक नजरिया, एक सोचने समझने का, देखने का एक तरीका। ठीक है, फिर हम लोग इसकी मुख्य अवधारणाओं पर आएंगे बेसिक कंसेप्ट में, जिसमें हम लोग समुदाय के बारे में बात करेंगे कि कम्युनिटी क्या होती है, कम्युनिटी कैसे वर्क करती है, उससे रिलेटेड जो डेफिनेशंस होंगी, जो थिंकर्स ने जो बातें बोली होंगी, जो कोट्स एंड एनेक्डोट्स होंगे, वो सारी चीजें समझेंगे। Then संस्था क्या होती है, संस्था क्या होती है, इंस्टीट्यूशन क्या होता है। तो संस्था रूल बेस्ड प्रोसेस में काम करता है, उसको हम लोग इसके अंतर्गत समझेंगे कि ये संस्था का मतलब होता है एक नियमबद्ध व्यवस्था। जैसे MPPCS commission एक संस्था की तरह काम करता है, वो नियमबद्ध व्यवस्था से संचालित होता है। ठीक उसी तरीके से आगे अगला टॉपिक आता है समिति। समिति को समझेंगे, एसोसिएशन बोलते हैं। तो समिति का मतलब होता है किसी ऐसी व्यवस्था का अंग बनना जिसमें जाना हमारे लिए जरूरी नहीं है, बल्कि हमारे लिए ऐच्छिक विकल्प प्रदान करता है, चाहे तुम समिति का सदस्य बने और चाहे तो ना बने। ठीक है, फिर आती है संस्कृति, कल्चर। तो कल्चर क्या होता है? बेसिकली कल्चर का मतलब होता है जीवन जीने का ढंग। अब इससे जुड़े बहुत सारे संस्कृति के तत्व क्या होते हैं, संस्कृति के आयाम क्या होते हैं, संस्कृति से जुड़े विभिन्न अवधारणाएं जैसे प्रति संस्कृति, लघु संस्कृति, द्विभाषी संस्कृति, लोक संस्कृति, जन संस्कृति, है ना, अलग अलग वेस्टर्न कल्चर यानी पश्चिमी सभ्यता संस्कृति, ये सब कुछ इसमें समझेंगे। फिर मानदंड और मूल्य, ठीक है, जो समाज हमारे लिए मानदंड और मूल्य बनाता है, प्रतिमान तय करता है, उसको इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे। यानी कि हमें समाज में कैसे रहना चाहिए, कैसे व्यवहार करना चाहिए, कैसे उठना बैठना चाहिए, कैसे अपने से बड़ों से बातचीत करनी चाहिए, कैसे मूल्यों का पालन करना जरूरी है। हर एक वर्ग के लिए अलग अलग प्रकार से इनको निर्धारित किया गया है। फिर अगला है यूनिट 1 का अगला टॉपिक है सामाजिक संरचना, सोशल स्ट्रक्चर, सामाजिक संरचना। अभी जब संरचना शब्द आया तो ये व्यापक अवधारणा लेकर आता है। संरचना एक व्यापक अवधारणा लेकर आता है। कैसे? इस तरीके से कि जब हम बात संरचना की करते हैं तो एक तरीके से हम होल पर्सपेक्टिव में समाज को समझने का काम करते हैं, व्यापक दृष्टिकोण से उसको समझते हैं कि एक सामाजिक संरचना में विभिन्न जातियां, धर्म, समुदाय, संप्रदाय इत्यादि के लोग रहते हैं, तो उसको इस संदर्भ में समझें। इसके अंतर्गत हम समझेंगे प्रस्तुति और भूमिका के बारे में। ये प्रस्तुति है, यानी कि इसको अगर हम इंग्लिश में बोलेंगे तो इसको हम बोलेंगे स्टेटस। ये परिस्थिति नहीं है, परिस्थिति का मतलब होता है स्टेटस। जैसे आपके समाज में आपका क्या स्टेटस है, लोग बोलते हैं कि आपका एक बिजनेस है, आप स्टूडेंट हैं, आप IAS हैं, आप असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, आप क्या काम करते हैं, किसान हैं, तो वो स्टेटस की बात होती है। फिर भूमिका, जो आपका स्टेटस होता है उसके हिसाब से आप अपना रोल प्ले करते हैं। तो भूमिका का निर्वहन हम अलग अलग समय में करते हैं। जैसे इस समय में आपके सामने टीचर की भूमिका में, क्लास के बाद अपने दोस्तों के साथ हो सकता हूँ दोस्त की भूमिका में, फिर अपने पत्नी के साथ हस्बैंड की भूमिका में, बच्चे के साथ फादर की भूमिका में, फादर के सामने पुत्र की भूमिका में, ऐसे समझेंगे इसको। फिर इससे जुड़ी भी बहुत सारी भूमिकाएं हैं, जैसे भूमिका पुंज, यानी कि भूमिका पुंज का मतलब होता है एक साथ कई सारी भूमिकाएं होना। फिर प्रस्तुति पुंज, एक साथ कई प्रस्तुतियों का गुच्छा होना। फिर प्रस्तुति क्रम, प्रस्तुति क्रम का मतलब होता है एक प्रस्तुति के साथ दूसरी प्रस्तुति, तीसरी प्रस्तुति, इस तरह से कई प्रस्तुतियों से हम जुड़े होते हैं। फिर आता है भूमिका संघर्ष। भूमिका संघर्ष का मतलब होता है कि एक भूमिका आपको दी गई है, उससे जुड़े आपके सामने कुछ परेशानियां हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर हम बात करें तो आपको कोई रोल निभाना है, जैसे आप एक जज हैं और आपका ही बेटा ने अपराध कर दिया है और आपकी ही कोर्ट में मैटर लगा है, तो आप कैसे न्याय कर पाइएगा? इसे बोलते हैं भूमिका संघर्ष, है ना। तो एक मैंने एग्जाम्पल समझा है, फिर हम लोग इसको डिटेल डिस्कस करेंगे, हम सिलेबस डिस्कस कर रहे हैं। फिर आता है अगला टॉपिक है इस यूनिट 1 का, सामाजिक समूह, सोशल ग्रुप, सामाजिक समूह। तो इसके सामाजिक समूह क्या होता है उसका अर्थ समझेंगे, उसके प्रकार समझेंगे और प्राथमिक और द्वितीयक समूह की बात करेंगे। तो प्राथमिक समूह और द्वितीयक समूह बेसिकली ऐसे समूह होते हैं। प्राथमिक समूह जैसे हमारा अपना परिवार, जैसे हमारे अपने माता पिता, भाई, वो प्राथमिक समूह। द्वितीयक समूह ऐसा है जैसे कि कोई ऑफिस, जैसे ऑफिस में हम जाते हैं वहां काम करते हैं, वो द्वितीयक समूह की तरह से हमारे साथ बिहेव करता है। उसी तरह औपचारिक और अनौपचारिक समूह को समझेंगे। औपचारिक समूह मतलब जैसे हम किसी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेते हैं, तरीका औपचारिक है, किसी कोचिंग संस्थान में पढ़ने जाते हैं, ठीक है, तो वो औपचारिक तरीके से वहां व्यवहार होता है, वहां रूल रेगुलेशन के हिसाब से काम होता है। अनौपचारिक जैसे हमारा अपना परिवार, जैसे हम अपनी माँ से, अपने भाई से व्यवहार करते हैं, हम अपने घर में अलग तरीके से रहते हैं, ऑफिस जाते हैं अलग तरीके से आते हैं, वो सारी चीजें इसमें। फिर अंतः समूह और बाह्य समूह, अंतः समूह और बाह्य समूह भी ये उसी से संबद्ध है। अंतः समूह और बाह्य समूह को हम लोग समझेंगे। फिर संदर्भ समूह आता है। अंतः समूह बाह्य समूह भी उसको हम समझा देते हैं। अंतः समूह का मतलब होता है कि एक तरीके से जिसमें आप डायरेक्टली जुड़े हैं। बाह्य समूह मतलब आपका बाहरी वातावरण, बाहरी परिवेश, बाहरी सामाजिक दशाएं, वो आपके बाह्य समूह से जुड़ी होती हैं, ठीक। फिर संदर्भ समूह, संदर्भ समूह का मतलब होता है जैसा हम बने रहना चाहते हैं, जैसा हम बनने की कोशिश करते हैं, वो हमारे लिए क्या होता है, वो हमारे लिए बाह्य समूह के रूप में काम करता है, ठीक है।
जैसा हम बनने का प्रयास करते हैं, जैसे हम एक IAS जैसा बनने का प्रयास करते हैं, ठीक, या हमारा आइडियल जो होता है, जैसे हमारा आइडियल है Assistant Professor, Assistant Professor हम बनना चाहते हैं, या हम थिएटर करना चाहते हैं, हम हीरो बनना चाहते हैं, तो ये यहाँ पर हमारा संदर्भ समूह होगा। मर्टन ने इसके बारे में बात करी थी। फिर यूनिट 1 के अंतर्गत आता है सामाजिक संस्था, यानी सारे बेसिक जो अवधारणाएं, मूलभूत अवधारणाएं इसमें आ जाती हैं। जैसे विवाह क्या होता है, ठीक, तो विवाह में एकल विवाह, बहुविवाह, ठीक, ये सब समझेंगे। परिवार की बात करेंगे तो परिवार की अगर हम बात करेंगे तो उसमें दो प्रकार के परिवार की बात करेंगे, संयुक्त परिवार क्योंकि प्राचीन परिवार यही है, और एकल परिवार या एकाकी परिवार की बात करेंगे, ठीक है। शिक्षा के बारे में बात करेंगे, शिक्षा पर विभिन्न चिंतकों के जो है नजरिए समझेंगे कि इस पर दुर्खीम का क्या दृष्टिकोण है, इस पर गांधी जी का क्या दृष्टिकोण है, इत्यादि। और जैसे इसमें एक और चीज समझ लेंगे, न्यू एजुकेशन पॉलिसी वो भी इसमें हम लोग समझ लेंगे। फिर अर्थव्यवस्था का हमारे समाज में क्या स्वरूप है, जैसे बार्टर सिस्टम से हमारा कंसेप्ट शुरू होता है, वस्तु विनिमय प्रणाली से आधुनिक समाज की अर्थव्यवस्था तक के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। राज व्यवस्था और समाज का क्या संबंध है, धर्म कैसे काम करता है, है ना, धर्म कैसे काम करता है, धर्म हमारे समाज को कैसे जोड़ता है, इसमें टायलर से लेकर मैक्स मूलर से लेकर Emile Durkheim, Tylor, Max Muller, Durkheim, Weber, मतलब कई सारे चिंतक हैं जिनको हम समझेंगे। फिर वर्ण व्यवस्था कैसे काम करती है, आश्रमों की बात करेंगे, कितने आश्रम होते हैं, पुरुषार्थ की बात करेंगे, ऋणों की बात करेंगे कि कितने प्रकार के ऋणों से हम ऋणित होते हैं, है ना, यज्ञ की बात करेंगे और संस्कारों की बात करेंगे, 16 संस्कार। Then हमारी यूनिट 2 आती है, जो इकाई 2 आती है, इसमें हम बात करेंगे सोशलाइजेशन के बारे में या समाजीकरण के बारे में। तो इन शॉर्ट समाजीकरण होता क्या है? समाजीकरण एक सीखने की प्रक्रिया है जो जीवन पर्यंत चलती रहती है। एक बच्चा जब से उस जन्म के बाद जब से उसे कॉन्साइंस आ जाता है, चेतना उसमें आ जाती है, उसके बाद लगातार अपनी मृत्यु तक वो बड़ा होता है, युवा होता है, वृद्ध होता है, वो निरंतर सीखता ही रहता है। वो यही होते ही समाजीकरण की प्रक्रिया। तो समाजीकरण क्या होता है, फिर पुनर्समाजीकरण क्या होता है, इसमें समझेंगे। प्रत्याशी समाजीकरण क्या होता है, यानी एंटीसिपेटरी, ठीक है, कि हम जैसा बनना चाहते हैं जैसे हम इच्छा रखते हैं उस तरीके से। फिर प्रौढ़ समाजीकरण क्या होता है, समाजीकरण की एजेंसियां क्या हैं, कौन कौन सी चीजें हैं जो हमें समाजीकरण सिखाती हैं। तो हमारा सबसे पहले हमारा परिवार होता है, पड़ोस होता है, मित्र मंडली होती है, हमारा स्कूल कॉलेज, हमारे गुरु होते हैं, है ना।
समाजीकरण पे विभिन्न सिद्धांत, जैसे कूले का सिद्धांत, फ्रायड का सिद्धांत, ये सब चीजें यहाँ पर आप समझोगे। फिर आता है सामाजिक स्तरीकरण, सोशल स्ट्रेटिफिकेशन, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत महत्व रखता है ये। सामाजिक स्तरीकरण और सामाजिक विभेदीकरण, ये सबसे दोनों चीजें अलग अलग बातें हैं, ठीक। विभेदीकरण और सामाजिक स्तरीकरण अलग अलग बातें हैं। जैसे स्तरीकरण की हम बात करें तो जैसे हम कह सकते हैं कि भूगोल में सियाल सीमा निफे को पढ़ते हैं, या हम बात करें तो कैबिनेट सेक्रेटरी, एडिशनल सेक्रेटरी, ऐसे एक हायरार्की बनती है ना, डीएम, एडीएम, एसडीएम ऐसे करके। उसी तरीके से वो होता है स्तरीकरण। विभेदीकरण एकदम अलग कंसेप्ट, विभेद करना, जैसे महिला पुरुष के बीच में अलग। फिर उच्चोच क्रम एवं असमानता, ठीक, कि कैसे दोनों में बाइफर्केशन है। फिर स्तरीकरण के स्वरूप कैसे है, किस किस तरीके स्तरीकरण के स्वरूप में अलग अलग कंसेप्ट में देखेंगे कि जाति के संदर्भ में ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र का हम कंसेप्ट पढ़ते हैं, उस नजरिए से इसको समझेंगे। फिर वर्ग के आधार पर तो पूंजीपति और सर्वहारा, लिंग के आधार पर महिला और पुरुष, अब तो ट्रांसजेंडर को भी देखते हैं। नृजाति एथनिसिटी के बेसिस पर, यानी कि नृजाति और मुख्य धारा के जो लोग हैं उनके बीच में जिस तरीके की एक विभेदता देखने को मिलती है। और सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांत, यहाँ पर सामाजिक स्तरीकरण के सिद्धांत में हम समझेंगे वेबर का सिद्धांत, कार्ल मार्क्स का सिद्धांत और काम्टे का सिद्धांत, डेविस मूर का सिद्धांत, ये सारे इसमें समझेंगे। कि सामाजिक गतिशीलता, सामाजिक गतिशीलता क्या होती है, तो इसमें सामाजिक गतिशीलता में इसमें हम सोरोकिन के नजरिए से इसको पढ़ेंगे। और ये जितने टॉपिक यूनिट वाइज दिए हैं ना, अगर आपको यही पता चल जाए कि किसने दिया है तो यही अपने आप में एक प्रश्न है, जो कि मैं पिछले साल के प्रश्न पत्रों के आधार पर आपको करवाऊंगा तो आपको पता चल जाएगा, ठीक है। फिर अगला है यूनिटों में सामाजिक परिवर्तन, सोशल चेंज। तो इसकी अवधारणा, यानी इसकी अवधारणा और इसके प्रकार, जैसे उद्विकास क्या होता है उसको समझेंगे, प्रसार क्या होता है, प्रगति क्या होती है, क्रांति क्या होती है, इसको समझेंगे। रूपांतरण यानी ट्रांसफॉर्मेशन, एक चीज से दूसरे चीज में परिवर्तित होना, विचारधारा का हो सकता है, स्थान का हो सकता है, दशा का हो सकता है, वो सब चीजें, समाज का हो सकता है। सामाजिक संरचना में परिवर्तन और सामाजिक संरचना का परिवर्तन। सामाजिक संरचना में परिवर्तन का मतलब है समाज के अंदर जो बदलाव हो रहे हैं। जैसे हमारे समाज में पश्चिमी सभ्यता और संस्कृति के तत्व देखने को मिलते हैं, लेकिन अभी भी हम अपनी मूल संस्कृति को बनाए हुए हैं, तो हमारी संस्कृति नहीं बदली, हमारी संस्कृति में बदलाव आया है। लेकिन कभी सपोज करो ऐसा हो कि हमारी पूरी संस्कृति ही बदल जाए, तो उसे हम क्या बोलेंगे? उसे हम बोलेंगे सामाजिक संरचना का परिवर्तन।
अपनी भारतीयता को खोकर पश्चिमी तत्वों को ही पूरे तरीके से अपना लें तो उसे बोलेंगे पूरी संरचना ही बदल गई है। ठीक है, तो इसमें चक्रीय और रेखीय सिद्धांत, जैसे स्पेंगलर का सिद्धांत, सोरोकिन का सिद्धांत, है ना, टाइनबी, ऐसे सब चिंतक समझेंगे। स्पेंगलर, सोरोकिन, टाइनबी, ऐसे तमाम चिंतक हैं जिनको इसके अंतर्गत हम करेंगे। फिर आते हैं भारतीय समाज की अवधारणात्मक स्वरूप, तो जिसमें भारत के लोग, ठीक है, भारत के लोग इसके अंतर्गत आएंगे। तो समूह और समुदाय में कैसे काम करते हैं, समूह और अलग अलग, तो हमारे देश में कितनी सारी भाषाएं हैं, कितनी बोलियां हैं, 140 करोड़ से अधिक लोग हम लोग हैं, है ना। धार्मिकता, सामुदायिकता, विविधता में एकता के कंसेप्ट को समझेंगे। सांस्कृतिक विविधता क्या होती है उसको समझेंगे, अलग अलग कल्चर का, और इसको हम समझेंगे क्षेत्रीयता के आधार पर, भाषाई आधार पर, धार्मिक आधार पर, जनजातीय आधार पर, है ना, कि संस्कृति के आधार पर। कहीं पर हिंदुओं में ही जो है अलग तरीके की परंपरा है, जैसे हम नातेदारी को ही पढ़ते हैं, इरावती कर्वे को पढ़ाएंगे तो बताएंगे उत्तर भारत में नातेदारी का अलग स्वरूप है, दक्षिण भारत में अलग है, मध्य भारत में अलग है और उत्तर पूर्व में अलग है। खान पान की संस्कृति को कोस्टल एरिया के जो निवासी हैं, चाहे वो किसी भी समुदाय के हों, वो जो है इस तरीके के मछलियों का सेवन करते हैं, लेकिन मध्य भारत के लोग जबकि जो नहीं भी करते हैं। तो सामाजिक मुद्दे, इसमें सामाजिक सांस्कृतिक तत्व के बारे में बात करेंगे, निर्धनता क्या होती है उसको जस्टिफाई करेंगे, उसके कारण समझेंगे, जाति और लिंग संबंधी असमानता हमारे समाज में क्यों व्याप्त है उसको समझेंगे, क्षेत्रीय निर्वंशी और धार्मिक विषमरसता, इस पर डिटेल में बात करेंगे। पारिवारिक विषमरसता के बारे में बात करेंगे कि वे कौन से फैक्टर हैं जिन्होंने इसको जन्म दिया है, जैसे घरेलू हिंसा, तो घरेलू हिंसा का जो कानून है 2005 का, उसके बारे में बात करेंगे। दहेज प्रथा पर जो कानून है उसके बारे में बात करेंगे। डाइवोर्स के जो कानून है और अंतःपीढ़ी संघर्ष के बारे में बात करेंगे जो आज देखने को मिलता है। यूनिट 3 पर आते हैं, 10 यूनिट है, तो यूनिट के बारे में हम आज डिस्कस करना ज्यादा जरूरी है, उसकी डिटेल व्याख्या फिर किसी में। तो समाजशास्त्रीय सिद्धांत आते हैं, जो मेन एरिया है, ये एरिया बहुत इंपॉर्टेंट है, अति महत्वपूर्ण है, कह सकते हो कि वेरी इंपॉर्टेंट है।
यहां से सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, सबसे ज्यादा प्रश्न यहीं से आते हैं, क्योंकि थिंकर्स पर अगर आपकी कमांड अच्छी है तो आप बहुत ही कमाल कर सकते हैं। थिंकर्स पर अच्छी कमांड ना होने से जो है आपका स्कोर डाउन हो सकता है, तो थिंकर्स पर सबसे अच्छी कमांड बना के रखना है। तो संरचनात्मक सिद्धांत, स्ट्रक्चर फंक्शन जो अप्रोच है, जिसमें हम नडाल को पढ़ेंगे, ठीक है, रेडक्लिफ ब्राउन को समझेंगे, जो स्ट्रक्चरलिस्ट थिंकर। प्रकारवादी सिद्धांतकारों में जो समाज की सकारात्मक व्याख्या करते हैं, इसमें मेलिनोवस्की, तुर्खीम, पार्सन्स और मर्टन पढ़ेंगे। अंतः क्रियावादी सिद्धांत जो सूक्ष्म व्याख्याकार सिद्धांत है, उनमें मैक्स वेबर बेसिकली है सामाजिक क्रिया का सिद्धांत, विल्फ्रेडो परेटो का सामाजिक क्रिया का सिद्धांत और प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद की बात मीड और ब्लूमर ने करी है, ठीक। प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद का मतलब है कि किसी भी घटना को बहुत ही सूक्ष्मता से, व्यापकता से इस तरह समझना ताकि रियलिटी को ज्यादा अच्छे तरीके से जाना जा सके। और फिर संघर्ष का सिद्धांत, जिसमें कार्ल मार्क्स, डेरेनडार्फ और कोजर आ जाते हैं। तो जो संघर्षवादी चिंतक हैं, ये समाज की व्याख्या नकारात्मक दृष्टिकोण से करते हैं, समानता के दृष्टिकोण से करते हैं, मजदूरों के हितों के दृष्टिकोण से करते हैं। फिर बात आती है सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य की। सैद्धांतिक परिप्रेक्ष्य में जो भारत विद्या उपागम है, इंडोलॉजिकल अप्रोच, अगर आपको ये नहीं समझ में आ रहा हो तो यहां पर आप समझ लेते हैं इंडोलॉजिकल अप्रोच। ये इंडोलॉजिकल अप्रोच होती क्या है भैया, इसको समझेंगे। इंडोलॉजिकल अप्रोच का मतलब होता है कि जो हम अपना अध्ययन का तरीका अपनाएं वो भारतीय प्रकृति का हो, वो पश्चिमी ना हो, मार्क्सवादी ना हो, वो अंतःक्रियावादी ना हो, वो प्रकार्यवादी ना हो। क्योंकि पश्चिम के जो धारणाएं हैं वो भारत में सही नहीं फिट बैठती, पश्चिम के जो उपागम है वो भारत में उतने सटीक नहीं बैठते। इसलिए जीएस घुरिये, जिन्हें भारतीय समाजशास्त्र का जनक कहा जाता है, फादर ऑफ इंडियन Sociology कहा जाता है, उन्होंने यह तरीका अपनाया था और ये एक तरीका लुई ड्यूमा ने भी फॉलो करा था, ठीक है। फिर स्ट्रक्चर फंक्शनलिस्ट अप्रोच में अगर हम बात करेंगे तो आपके MN Srinivas, SC Dubey आ जाते हैं। इनकी बहुत सी अवधारणाएं हैं जो मैं आपको बहुत आराम से समझाऊंगा। फिर दलितवादी परिप्रेक्ष्य की बात करते हैं। दलितवादी परिप्रेक्ष्य में जो मैंने पीछे आपको बताया था, BR Ambedkar के बारे में आपको पढ़ना है, सामाजिक न्याय का सिद्धांत और इनकी बहुत सारी बुक्स, इनकी बहुत सारी अवधारणाएं और उनका क्या कंट्रीब्यूशन रहा है हमारे देश के संविधान के निर्माण में, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। फिर मूल्यों का समाजशास्त्र, जिसमें हम राधा कमल मुखर्जी के बारे में चर्चा करेंगे। फिर आते हैं यूनिट नंबर 4, इकाई 4, यूनिट 4, इसे हम क्या बोलते हैं, पद्धति शास्त्र बोलते हैं। पद्धति शास्त्र का मतलब मेथोडोलॉजी। मेथोडोलॉजी क्या होती है, मतलब किसी कोई भी अध्ययन, देखिए समाज शास्त्र क्या है, इसमें समाज का अध्ययन किया जाता है, लोगों का अध्ययन किया जाता है। और लोग क्या है, अलग अलग स्वरूप के, अलग अलग सोच के, अलग अलग जाति, धर्म, संप्रदाय, भाषा और अलग अलग आधारों पर विभाजित लोग।
ऐसे में जब हम समाज की बात करते हैं तो ये बहुत आसान नहीं रह जाता कि हम उनका अध्ययन वैज्ञानिक दृष्टिकोण से करें, लेकिन उसके अध्ययन के तरीके को विकसित किया गया, जिसे हम मेथडोलॉजी या रिसर्च मेथडोलॉजी के माध्यम से समझते हैं कि किसी भी चीज निष्कर्ष पर हम ऐसे नहीं निकल जाएंगे, बल्कि उस शोध का एक पर्टिकुलर तरीका होगा कि हम किस तरीके की मेथडोलॉजी, पद्धति का प्रयोग, किस प्रकार के जो है टेक्निक का प्रयोग करते हैं डेटा कलेक्शन में, ताकि हमें सही और वैज्ञानिक जो है फाइंडिंग्स प्राप्त हो सके, यानी आंकड़े प्राप्त हो सके उसके लिए। ठीक है, तो इसमें सामाजिक शोध क्या होता है उसका अर्थ और प्रकृति समझेंगे, सामाजिक घटनाओं की प्रकृति और वैज्ञानिक विधि क्या होती है उसको समझेंगे, सामाजिक घटनाओं के अध्ययन में जो चैलेंजेस आते हैं जैसे वस्तुनिष्ठता की समस्या, व्यक्तिनिष्ठता, तथ्य और मूल्य। वस्तुनिष्ठता मतलब होता है किसी भी घटना को ऑब्जेक्टिव नजरिए समझना, यानी पक्षपात रहित होना। एज ए ह्यूमन बीइंग व्यक्ति इतनी जल्दी ऑब्जेक्टिव रह नहीं पाता, वो अपनी जाति, धर्म, भाषा, क्षेत्र में कहीं ना कहीं बायस्ड होता है, तो यहाँ पर ये चुनौती है। फिर गणनात्मक विधि, क्वांटिटेटिव मेथड, गणनात्मक विधि का हम प्रयोग करेंगे शोध में। तो ये सर्वेक्षण क्या होता है, शोध प्रारूप, रिसर्च डिजाइन क्या होता है, इसके प्रकार समझेंगे। फिर हाइपोथेसिस यानी उपकल्पना क्या होती है। उपकल्पना का मतलब होता है कोई भी हम अध्ययन करने जा रहे हैं तो पहले एक हाइपोथेसिस या खाका मन में बना लेना, उसको हम इस तरह समझते हैं। फिर सैंपलिंग क्या होती है, निदर्शन क्या होता है। तो सैंपलिंग का मतलब होता है कि जैसे कि हम पहले से ही जैसे हम किसी बाजार में सब्जी खरीदना चाहते हैं तो उसमें से हम पहले पता कर लें कि भाई वो हम खान मार्केट जा रहे हैं, वहां की मार्केट कैसी है दिल्ली में, या हम पालिका बाजार जा रहे हैं तो बाजार कैसी है, हम पहले से जान लें क्या वहां बहुत जो है कठिन चीजें मिलती हैं, सस्ती चीजें मिलती हैं, कैसी चीजें मिलती हैं, ये सब चीज। तो महंगी और सस्ती का हम अनुमान लगाएंगे, है ना। तो ये सब, तो उसी तरीके से जो निदर्शन होता है, सैंपलिंग होता है, जैसे हम एक और दूसरा उदाहरण दे दें, जैसे चावल है, दो सीटी कुकर में आने के बाद हम उसे खोल कर देख सकते हैं, एक दो चावल दबा के कि आप पक गए हैं, तो उसे अनुमान लगा लेंगे कि यहाँ सारे चावल पक गए होंगे, that is sampling. तो समंक संकलन यानी डेटा कलेक्शन इसे बोलते हैं, समंक को बोलते हैं तथ्य या डाटा, डेटा कलेक्शन बोलते हैं। ठीक है, डेटा कलेक्शन की विधियां कैसे हम अवलोकन से करेंगे या प्रश्नावली से, अनुसूची से या साक्षात्कार से, इनको सबको हम आपको आराम से समझेंगे। फिर आता गुणात्मक विधि, क्वालिटेटिव मेथड। गुणात्मक विधि का मतलब होता है कि हम ज्यादा तथ्यों पर, ज्यादा आंकड़ों को इकट्ठा करने पर ध्यान न दें, बल्कि ऐसे डेटा कलेक्ट करें जो ज्यादा विश्वसनीयता जिनमें ज्यादा हो, जिनमें ज्यादा ऑब्जेक्टिविटी के साथ चीजें हो। तो सहभागी अवलोकन ही वो तरीका हो सकता है, वैयक्तिक अध्ययन केस स्टडी हो सकता है, कंटेंट एनालिसिस एक तरीका हो सकता है, मौखिक इतिहास एक तरीका हो सकता है और जीवन इतिहास। ये जो है इनको हम लोग समझेंगे।
फिर सामाजिक शोध में स्टैटिक्स का प्रयोग, सांख्यिकी का प्रयोग कैसे होता है, जैसे केंद्रीय प्रवृत्ति की माप है ना, जिसमें आपने समांतर माध्य, माध्यिका और बहुलक के बारे में कक्षा 10 में पढ़ा होगा, मीन, मीडियन, मोड, है ना, तो वो चीज हम लोग यहाँ पर अप्लाई करेंगे जो लास्ट ईयर आपके एग्जाम में आए भी क्वेश्चन। विचलन की माप कैसे होती है, ठीक है, डेविएंस को कैसे मेजर करते हैं, तय संबंध विश्लेषण पियर्सन का है तो उसको समझेंगे, सार्थकता की माप को समझेंगे। फिर समाज मिति, सोशियोमेट्री मोरेनो का कंसेप्ट है, इसको समझेंगे। सामाजिक अनुसंधान में कंप्यूटर के यूज क्या है, इसको डिटेल में समझेंगे। फिर आते हैं यूनिट नंबर 5 पर। यूनिट नंबर 5 बात करती है प्रकार्यवाद की, फंक्शनलिज्म की बात करती है। प्रकार्यवाद, प्रकार्यवाद का मतलब होता है किसी घटना को सकारात्मक नजरिए से समझने का प्रयास करना। तो नौ प्रकार्यवाद क्या होता है और नौ मार्क्सवाद क्या होता है, ये यहाँ पर समझ लेंगे। तो जैसे जो अलेक्जेंडर है नौ प्रकार्यवादी हैं, हेबरमास हो गए और अल्थूजर हो गए, ये नौ मार्क्सवादी चिंतक। फिर संरचनाकरण, स्ट्रक्चरेशन, ये बहुत अच्छा कंसेप्ट है, एंथोनी गिडिंग्स का है, इसको हम लोग यहाँ समझेंगे, एंथोनी गिडिंग्स का ये कंसेप्ट है। और उत्तर आधुनिकतावादी जो सिद्धांत है इसमें दरिदा को समझेंगे, उनके विखंडन इत्यादि को सिद्धांत को। फिर समकालीन मुद्दे यानी कंटेम्परेरी इशू को देखेंगे, तो इसमें विकासीय जनसंख्या, जनसंख्या वृद्धि, क्षेत्रीय विषमता, जैसे उत्तर भारत में जनसंख्या ज्यादा बढ़ रही है, दक्षिण भारत में एक तरीके से माइनस में जा रही है, तो वो चीज समझेंगे। मलिन बस्तियां, स्लम्स के बारे में समझेंगे। डिस्प्लेसमेंट, विस्थापन, कैसे ज्यादा लोग माइग्रेट कर रहे हैं। सतत विकास के लक्ष्य SDG आपको पता ही है 17 है, है ना, सतत विकास के जो लक्ष्य है वो समझेंगे। नीति आयोग के स्ट्रक्चर और फंक्शन को समझेंगे। फिर जो विचलन से संबंधित मुद्दे हैं जो आज हमारे समाज में दुष्प्रवृत्तियों के कारण पनपे हैं, उनको समझेंगे, जैसे क्राइम, ठीक है, श्वेत वसन अपराध, व्हाइट कॉलर क्राइम, ठीक है, ये सर लैंड उन्होंने दिया था। करप्शन, भ्रष्टाचार, अपराध का बदलता परिदृश्य, अपराध का तरीका कैसा है, जैसे आप समझते हो साइबर क्राइम, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आने की वजह से क्या हो रहा है, डीप फेक, है ना, पता ही नहीं चलता कि यार ये सही है कि गलत है। मादक द्रव्य व्यसन, आत्महत्या की घटनाएं बढ़ रही हैं, तो वो सब चीजें। फिर इसमें जो कंटेम्प्रेरी डिस्कशन है उसमें भारत में परंपरा और आधुनिकता, राष्ट्र निर्माण की समस्याओं में पंथ निरपेक्षता, बहुलवाद और राष्ट्र निर्माण आ जाएगा। फिर ग्रामीण समाजशास्त्र, ठीक है, ग्रामीण समाजशास्त्र की बात करेंगे तो ग्रामीण समाजशास्त्र की अध्ययन पद्धतियों को यहाँ शामिल करेंगे यूनिट नंबर 6 में, जहां पर बात करते हैं ग्रामीण और नगरीय अंतर, ठीक है। फिर ग्रामीणवाद और नगरीयवाद, कृषक संबंधी अध्ययन, ये चीजें यहाँ पर आएंगी, ठीक है। फिर अगर हम आगे बात करेंगे तो आएगा कृषक संबंधी संस्थाएं। कृषक संबंधी संस्थाएं यहाँ पर संबंधी संस्थाएं जो किसानों से जुड़ी हैं, ऐसी चीजों को हम यहाँ पर शामिल करेंगे। Then हम लोग आगे बात जब करेंगे उसमें आएगा भूमि स्वामित्व और इसके प्रकार, कि जैसे हमारे यहाँ एक तरीके से पश्चिम में अगर हम पूंजीपति और सर्वहारा की बात करते हैं तो भारत में जमींदार होते थे, तो उस तरीके से, और मजदूर होते थे। कृषक अंतः संबंध और उत्पादन के तरीकों पर चर्चा करेंगे। जजमानी व्यवस्था और जजमानी अंतः संबंधों में को समझेंगे और कृषि से उसके जुड़ाव को समझेंगे। फिर पंचायती राज की बात करेंगे, जिसे हम 73वें संविधान संशोधन के पहले और बाद की दशाओं के बारे में बात करते हैं। ग्रामीण नेतृत्व और गुटबंदी, लोक सशक्तिकरण, इसको यहाँ पर समझेंगे। फिर समकालीन मुद्दों में अगर हम बात करें तो कंटेम्पररी इश्यूज में अगर हम बात करेंगे और उसके रूपांतर, ग्रामीण विकास के रूपांतरण की नीतियों में, तो बंधुआ और प्रवासी मजदूर की बात करेंगे। बंधुआ और प्रवासी मजदूर की बात यहाँ पर करेंगे। बंधुआ मजदूर ऐसा व्यक्ति होता है जो एक बार उधार पैसा ले लेता है, फिर उसके यहाँ पर हमेशा वो बंधा रहता है। कहने का मतलब वो 24/7 काम करता है जब तक कि उसका कर्ज ना चुक जाए। वो कर्ज हो सकता है उसकी कई पीढ़ियों तक नहीं चुकता, तो कई पीढ़ियां उसके यहाँ पर इस तरह से काम करती रहती हैं, ठीक। और प्रवासी मजदूर का मतलब है जैसे यूपी बिहार के मजदूर बाहर जाकर दिल्ली, नोएडा, गाजियाबाद इन सब में काम करते हैं, है ना। फिर पॉपुलराइजेशन, दरिद्रीकरण क्या है, गैर किसानीकरण क्या है, कृषक असंतोष, कृषक आंदोलन से जुड़ी चीजें। फिर ग्रामीण विकास और सामाजिक परिवर्तन के बारे में बात करेंगे कि गांव का विकास जब होता है तो कैसे सामाजिक परिवर्तन आता है, उससे जुड़ी जो चीजें हैं, ग्रामीण समाज में परिवर्तन की क्या दशाएं हैं, क्या, ठीक है। ग्रामीण विकास परिवर्तन की प्रक्रियाएं क्या है, प्रव्रजन, माइग्रेशन, ग्राम से नगर की ओर पलायन, मतलब क्या गांव में रहकर विकास नहीं हो सकता, वो वहां से माइग्रेट होंगे तभी विकास होगा। गांव से गांव की ओर जो गतिशीलता देखने को मिलती है उसके दृष्टिकोण को समझेंगे। फिर अगला आता है यूनिट नंबर 7, उद्योग और समाज के बारे में यहाँ पर बात होती है। तो इसमें बात करते हैं समाजशास्त्री परंपरा और औद्योगिक समाज। तो इसमें श्रम विभाजन कैसे काम करता है, नौकरशाही कैसे काम करती है, तार्किकता और उत्पादन संबंध कैसे जुड़े हैं, अतिरिक्त मूल्य और अलगाव की बात करेंगे, ठीक। तो अगर हम श्रम विभाजन की बात करेंगे तो इसमें हम दुर्खीम को आपको पढ़ाएंगे। नौकरशाही की बात करेंगे तो वेबर की चर्चा होगी। तार्किकता की बात करेंगे तो वेबर की चर्चा और पेरेटो की चर्चा होगी। उत्पादन संबंध की बात करेंगे तो मार्क्स और वेबर को यहाँ पढ़ेंगे हम लोग, और अतिरिक्त मूल्य पर भी मार्क्स पढ़ेंगे।
अलगाव पर भी मार्क्स पढ़ेंगे। ठीक, उद्योग और समाज के बारे में बात करेंगे। उद्योग और समाज की बात करेंगे दोस्त, तो इसमें आएगा समाज व्यवस्था के रूप में कारखाना। ठीक, तो यहां पर बेसिकली एक एजिल का मॉडल मैं पढ़ाऊंगा टालकट पार्सन्स का, जो बहुत इंटरेस्टिंग होगा आपके लिए। यहां से क्वेश्चन आपके सारे मिलेंगे। औपचारिक और अनौपचारिक संगठन की बात करेंगे कि कैसे काम करते हैं। उद्योग पर सामाजिक संरचना का प्रभाव कैसे काम करता है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है। समाज पर उद्योग का प्रभाव कैसे होता है, समाज पर उद्योग का प्रभाव कि कोई जब इंडस्ट्री लगती है तो वहां का आसपास का समाज कैसे परिवर्तित हो जाता है, या कोई समाज उद्योगों को कैसे प्रभावित करता है, दोनों चीजों को उसको समझेंगे। फिर इंडस्ट्रियल रिलेशन, औद्योगिक संबंध की बात करेंगे। जहां पर श्रम का बदलता परिदृश्य है। आज श्रम कैसा है, आज श्रम एकदम जुझारू श्रम नहीं बल्कि स्मार्ट श्रम, स्मार्ट लेबर की ओर बढ़ गया है, है ना, तो इसको देखेंगे। बदलते श्रम प्रबंधन संबंध, ठीक, तो जो चेंजिंग जो लेबर मैनेजमेंट है, रिलेशन है, उसको समझेंगे कि कॉन्ट्रैक्ट लेबर वगैरह की जो चीजें तेजी के साथ बढ़ रही हैं, है ना, वो सब चीजें हैं। जैसे आपको गिग इकोनॉमी का आपने नाम सुना होगा, तो वो सब समझौता, पंच निर्णय, आर्बिट्रेशन, मध्यस्थता कैसे होती है, सामूहिक सौदेबाजी क्या होती है, श्रम संबंध, श्रमिकों की भागीदारी, ये सब चीजें समझेंगे। आगे है भारत में औद्योगिकरण और सामाजिक परिवर्तन, इंडस्ट्रियलाइजेशन एंड सोशल चेंज, कि कैसे औद्योगिकरण और सामाजिक परिवर्तन भारत में काम करता है, इसमें किस तरीके से चीजों को प्रभावित होता है। जब इंडस्ट्री में कोई व्यक्ति काम करने जाता है तो अपना परिवार लेकर जाता है, तो यानी एकाकी परिवारपन पे शिक्षा और ज्यादा औपचारिक, संस्कृत पाली की जगह आज इंग्लिश, फ्रेंच, जर्मन ऐसी चीजों की पढ़ाई ज्यादा होने लग गई है, है ना। स्तरीकरण पर औद्योगिकरण का प्रभाव तेजी के साथ देखने को मिला है। जाति व्यवस्था जहां कमजोर हुई है, वर्ग व्यवस्था वहां और ज्यादा मजबूत हो गई है। औद्योगिक समाज में वर्ग तथा वर्ग संघर्ष ज्यादा देखने को मिले हैं। ठीक है, इंडस्ट्रियल रिलेशन में जहां पर एक तरीके से कंपनी और लेबर के बीच में डिस्प्यूट, औद्योगिकरण की बाधाएं ज्यादा तेजी के साथ बढ़ गई हैं, ज्यादा उनके सामने हर्डल्स हैं और चैलेंजेस हैं, सीमाएं हैं, है ना। फिर बात करेंगे वैश्वीकरण के बारे में। वैश्वीकरण के होता क्या है, उसके क्या प्रभाव हैं, ये कंसेप्ट किसने दिया था, जैसे ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, ग्लोकलाइजेशन क्या होता है, है ना, ये सब चीजें आपको समझाएंगे। समाजशास्त्र का भारतीकरण, ठीक है, कैसे हो, शिक्षा का निजीकरण, भारत की विज्ञान और प्रौद्योगिकी नीति जो हमारी है उसको हम लोग समझेंगे आप। फिर आता है यूनिट नंबर 8। तो यूनिट नंबर 8 बात करता है बेसिकली विकास के समाजशास्त्र के बारे में। किसके बारे में बात करता है? विकास के समाजशास्त्र के से जुड़ी हुई यूनिट है। ठीक है, अब इसमें हम क्या बात करते हैं, आर्थिक वृद्धि क्या होती है, इकोनॉमिक ग्रोथ क्या होती है।
मानवीय विकास क्या होता है, सामाजिक विकास क्या होता है, तीनों अलग अलग अवधारणाएं। संपोषक विकास क्या होता है, ये सारे अलग अलग अवधारणाएं हैं जिनको हम लोग समझेंगे। अधोविकास सिद्धांत की अगर हम बात करेंगे तो इसमें हमें गुन्नार मिर्डल और मैक्स वेबर के कंसेप्ट को समझना है। फिर विकास के मार्ग के बारे में अगर हम बात करें तो यहाँ हम आधुनिकीकरण और वैश्वीकरण, आज विकास का मार्ग कैसा है, पूरी दुनिया से जुड़ने का है, तो वैश्विक है और आधुनिकता के साथ जुड़ा है। सामाजिक संरचना और विकास की बात करें तो सामाजिक संरचना एक सुविधा या बाधा है, विकास एवं सामाजिक आर्थिक विषमता के संदर्भ में इसको समझेंगे। फिर संस्कृति और विकास की बहुत बात होती है तो सांस्कृतिक सुविधा या बाधा है, उत्तर आधुनिकता क्या होती है, पश्चिमीकरण क्या होता है, ये सब चीजें हम लोग डिटेल में समझेंगे। फिर आता है यूनिट नंबर 9, जनसंख्या एवं समाज। जनसंख्या और समाज यूनिट नंबर 9 है, ये सेकेंड लास्ट यूनिट है। तो अच्छे खासे 150 क्वेश्चन आपको करने हैं, तो बहुत ही व्यवस्थित परिपक्वता के साथ एक एक प्रश्न को सॉल्व करते हुए हम लोग करेंगे। सारे लास्ट ईयर के क्वेश्चन भी करेंगे ताकि आपका एक नजरिया विकसित हो पाए कि हमारा आखिर पेपर आता कैसा है, है ना। तो इसमें आता है जनसंख्या वृद्धि का सिद्धांत सबसे पहला, जिसमें माल्थस की बात करेंगे, जनांकिकी परिवर्तन कैसे होता है वो सब समझेंगे। भारत में जनसंख्या वृद्धि और वितरण से जुड़ी चीजें, जैसे 1901 से भारत की जनसंख्या वृद्धि जो हो रही है उसके क्या फैक्टर्स हैं, आज हम दुनिया में नंबर 1 जनसंख्या बन गए उसके क्या कारण हैं, तो ये इसके कारण और उसके इम्पैक्ट हम समझेंगे। और कई सारी अवधारणाएं भी इसमें समझेंगे, जैसे उत्पादकता, प्रोडक्टिविटी, मृत्यु दर क्या होता है, रुग्णता क्या होता है, प्रव्रजन क्या होता है, आयु और लिंग संरचना हमारे समाज में कैसी, मतलब कितने लोग युवा हैं, कितने लोग बच्चे हैं, कितने वृद्ध हैं, प्रौढ़ की स्थिति क्या है और उनके इम्पैक्ट क्या है, उनके परिणाम क्या है। प्रोडक्टिविटी के डिटर्मिनेंट्स कौन है, निर्धारक कौन है, मृत्यु दर ज्यादा क्यों बढ़ रही है उसके निर्धारक कौन है, शिशु बाल मृत्यु और मातृ मृत्यु दर क्यों बढ़ रही है, क्योंकि हमारे देश में ये सब चीजें लगभग ज्यादा हैं दुनिया की तुलना में, तो वो चीजें भी हैं। रुग्णता दर, ठीक है, कमजोरी, जो ये सब चीजें हैं। जनसंख्या और विकास से जुड़ी चीजें, तो विकास के अवरोधक व मानव संसाधन के रूप में जनसंख्या, ठीक है। विकास, चूंकि जनसंख्या इतनी ज्यादा है तो कई बार वो हर्डल के रूप में काम करती है और मानव के अवरोधक के रूप में, विकास के अवरोधक के रूप में भी काम करती है, तो ये आपस में कॉन्ट्राडिक्टरी है, उसको समझेंगे। जनसंख्या को प्रभावित करने वाले सामाजिक सांस्कृतिक कारक क्या हैं, कि हमारे देश में जनसंख्या क्यों बढ़ती है, जनसंख्या को भाग्यवादी दृष्टिकोण से रखा जाता है, धार्मिक सांस्कृतिक जो उसके कारण है उसकी व्याख्या करेंगे, है ना।
जनसंख्या नियंत्रण से जुड़ी हमारे देश में जो पॉलिसीज हैं, जो कि 1952 में सबसे पहले दुनिया में भारत में ही आई थी, जनसंख्या नीति, उसकी समस्याएं, उसका परिप्रेक्ष्य, जनसंख्या शिक्षा क्या होती है, जनसंख्या नियंत्रण के उपाय क्या क्या अपनाए गए, वो सारी चीजें। और लास्ट में आता है यूनिट नंबर 10, बहुत इंपॉर्टेंट यूनिट है, जिसमें हम लोग मध्य प्रदेश के सामाजिक परिदृश्य को समझेंगे, जहां पर मध्य प्रदेश में पंचायती राज व्यवस्था यानी कि 73 जो है अमेंडमेंट, उसको पढ़ेंगे, कैसे काम करता है त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था, और पंचायती राज में महिलाओं की भागीदारी और भूमिका के बारे में बात करेंगे, ग्रामीण नेतृत्व की बात करेंगे, सत्ता का विकेंद्रीकरण क्या होता है उसके बारे में बात करेंगे कि कैसे पावर का ट्रांसफर हुआ। मध्य प्रदेश में जनजाति समाज, आपको पता ही है कि मध्य प्रदेश भारत का एक ऐसा राज्य है जहां पर सबसे ज्यादा जनजातियां पाई जाती हैं, तो उसके बारे में यहाँ पर पढ़ेंगे। जनजातियों का सामाजिक संगठन कैसे काम करता है, मध्य प्रदेश की जनजातियों के लिए कल्याणकारी कार्यक्रम कौन कौन से हैं, उन सब कार्यक्रमों को हम लोग डिस्कस करेंगे। कि मध्य प्रदेश की जनजातीय संस्कृति कैसे काम करती, उसमें क्या क्या चीजें शामिल है, तो कई सारे नृत्य हैं, आर्ट फॉर्म्स हैं, पर्व हैं और त्योहार हैं, इन सब की परिचर्चा करें। फिर मध्य प्रदेश में जो स्वयंसेवी संगठन की भूमिका, यानी जो एनजीओज हैं उनके रोल को हम यहाँ पर समझेंगे। ठीक, स्वयंसेवी संगठन, self help group, self help group, ठीक, स्वयंसेवी संगठन और एनजीओ ये होता है स्वयं सहायता संगठन, इन चीजों को समझेंगे। महिला सशक्तिकरण क्या होता है उसको समझेंगे। मध्य प्रदेश की लोक सेवा प्रदान जो गारंटी अधिनियम 2010 है उसको समझेंगे। मध्य प्रदेश की जनसंख्या यानी कि वहां की जो डेमोग्राफी है, वहां की जो डेमोग्राफी है, जनांकिकी है, कि किस वर्ग जाति समूह के लोग अधिक हैं, किस आयु वर्ग के लोग अधिक हैं, जनसंख्या किस दर से बढ़ रही है, इन सब चीजों के बारे में, जनसंख्या वृद्धि, परिवार कल्याण कार्यक्रम, लिंगानुपात सेक्स रेशियो, पोषण और स्वास्थ्य योजनाएं, तो ये सारी चीजें इसके अंदर शामिल है। तो दोस्तों हम लोगों ने पूरी 10 यूनिट डिस्कस की है। हम लोग इनको जब डिस्कस कर रहे हैं तो आपको ये क्लियर हो गया होगा कि आपका पाठ्यक्रम क्या है, आपका पाठ्यक्रम स्पष्ट हो गया होगा आपको। सबसे चीज पहली बात, आपके पाठ्यक्रम से आपको अवगत कराना था। आपकी जो कक्षाएं हैं वो स्टार्ट होंगी। साथ ही हम लोग इसमें जो पिछले वर्ष के पेपर हैं यानी बैक ईयर्स के जो पेपर हैं उनके माध्यम से समझेंगे कि प्रश्नों की प्रकृति कैसी है, कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, और अपनी तैयारी को बहुत ही व्यवस्थित ढंग से उसे प्रारंभ करेंगे। तो आशा करता हूं कि आप लोगों ने बहुत अच्छे से इत्मीनान से इस पाठ्यक्रम को समझ लिया होगा। Thank you very much.